तो कैसे हो मेरे प्यारे भाई बंधुओं, तुम सबका स्वागत करता हूं मैं तुम्हारे अपने चैनल whilak gaming पे। तो गाइस यार आज हम लोग वापस से खेलने जा रहे हैं Minecraft pocket edition survival series और ये होने वाला है हमारा एपिसोड नंबर सेवन।
तो उससे मेरा क्या फायदा?
यार ऐसे मत करो। तो गाइस देखो, तुम्हें याद होगा जो हमारा लास्ट एपिसोड था, नहीं याद यार तुम्हें, तो यार मैं बता देता हूँ।
नहीं।
जो हमारा लास्ट एपिसोड था यार उसके अंदर में हमने बनाया था अपने लिए नहीं अपने घोड़े के लिए हॉर्स टेबल, जहाँ पे मैंने अपने सारे घोड़ों को खड़ा कर दिया था और भाई वो भी बहुत ज़्यादा मस्त बना था। पर उससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर तुमने अभी तक पुराने एपिसोड्स नहीं देखे ना तो जाके एक बार उन्हें भी देखना, क्योंकि उनसे तुम्हें बढ़िया आइडिया लगेगा कि अब तक हमने कितनी प्रोग्रेस कर ली है। बाकी चलो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर उससे पहले मैं ये तो बताने भूल गया कि आज हम लोग क्या करने वाले हैं। भाई आज मैं बनाने वाला हूँ अपने इस वर्ल्ड के अंदर मैं दो ऑटोमेटिक फूड फार्म, जिनसे हमें भाई ब्रेड मिल जाएगा, साथ में कैरेट, बीट रूट और बाकी जितनी भी क्रॉप्स होती हैं वो सारी हमें ऑटोमेटिक तरीके से मिल जाएंगी। और भाई ये फार्म ना बहुत ज़्यादा बढ़िया होने वाले हैं। तो भाई चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। और गाइस देखो, फार्म को बनाने से पहले एक बार ज़रा ना विलेज का चक्कर काट के आते हैं भाई, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है मेरे को विलेज में गए हुए। और भाई ये वाला विलेज है बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है उन बंदों के लिए जो कि पहली बार हमारी सर्वाइवल सीरीज़ की वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि उनको एकदम बढ़िया लगने वाला है विलेज। ओए ओए विलेजर विलेजर पहचाना मुझे भाई? चलो एक बार इससे बातचीत करते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम बाद आ रहा हूँ। अरे विलेजर पहचाना तूने मुझे? पहचाना? अरे यार भूल गया क्या?
चला जा भोसड़ी।
अरे गाइस इसने तो मुझे पहचाना नहीं एक बार। चलो सामने वाले के पास चलते हैं, शायद ये मुझे पहचान जाए, क्योंकि यार मैं बहुत ज़्यादा टाइम बाद आ रहा हूँ। अरे विलेजर विलेजर, हाँ देखा इसने। भाई तूने पहचाना मुझे? भाई इसने पहचान लिया, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया बात है। तो भाई चलो अब मैं अपना काम करना स्टार्ट कर सकता हूँ। और देख सकते हो भाई ये जो विलेज है भाई ये हमारा मैनग्रोव वाला विलेज है, जो कि हमारे Minecraft वन पॉइंट नाइनटीन में वुड ऐड हुई है उसका बना हुआ। और भाई अगर तुमने इसका एपिसोड नहीं देखा है ना तो जाके एक बार देखो, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मस्त होने वाला है। और भाई जितने भी एपिसोड्स हैं ना उन सबकी प्लेलिस्ट का लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो तुम लोग इस वीडियो के बाद जाके देख सकते हो। और चाहो तो मैं एंड स्क्रीन पे भी लगा दूंगा प्लेलिस्ट, तो भाई तुम लोग वहाँ पे भी जाके देख पाओगे। पर उससे पहले आज का काम भी तो करना है। तो भाई देखो अभी हम लोग घर पर तो आ चुके हैं और यहाँ पे बहुत ज़्यादा रात हो चुकी है, तो पहले यहाँ पे एक बार सो जाते हैं। और भाई गुड मॉर्निंग गाइस, देखो नई मॉर्निंग हो चुकी है। अब फटाफट से देखो हमें पहले सामान वगैरह इकट्ठा करना पड़ेगा हमारे इस फार्म को बनाने के लिए। और गाइस मैं पता है क्या सोच रहा हूँ कि आज जो हमने ये वाला फार्म होने वाला है ना, इसे भी हम लोग बनाएंगे भाई मैनग्रोव के ही किसी सामान से, क्योंकि यार देखो अभी तक हमारे पूरे विलेज की और जितनी भी हमने चीज़ें बनाई हैं वो सारी हमने भाई मैनग्रोव से रिलेटेड ही बनाई हैं, जो कि हमारे वन पॉइंट नाइनटीन में ऐड हुआ है। तो भाई अब जो हम ये वाला फार्म बनाएंगे इसे भी यार मैं मैनग्रोव का ही थीम देना चाहता हूँ, क्योंकि आप पूरा मतलब वर्ल्ड का थीम एकदम सेम होगा तो कितना ही ज़्यादा ओपी लगेगा। तो भाई ये वाला हॉर्स तो मेरा स्लो है तो मैं इसे लेके नहीं जाने वाला, क्योंकि मेरे को पहले यहाँ पे यार मैनग्रोव फॉरेस्ट में जाना पड़ेगा, ताकि वहाँ से मैं कुछ मड वगैरह कुछ भाई वुड वगैरह ले सकूँ।
पर यार मेन तो मेरे को वहाँ पे मड चाहिए। तो मेरे को लग रहा है कि ये वाला जो हॉर्स है फास्ट है, तो भाई फटाफट से इसका जितना भी गेट है सारे हम लोग बंद करते हैं और इसे लेके चलते हैं भाई अपने मैनग्रोव फॉरेस्ट के अंदर। मैं मेरे को उसके कोऑर्डिनेट्स वगैरह हर चीज़ पता है, तो भाई मेरे को इतनी दिक्कत नहीं होने वाली है। पर रुको यार, यहाँ तो पानी है भाई, मुझे इसे वापस लेके जाना पड़ेगा। इतनी ज़्यादा मेहनत करी और मेरे संग स्कैम हो गया। तो गाइस ऑल सेट हो भाई, यहाँ पे सबको एकदम सेट हो चुका है भाई। फटाफट से देखो मैंने बोट भगा लिया है और जो हमारा मैनग्रोव वाला फॉरेस्ट या आइलैंड जो भी तुम लोग कहना चाहते हो वो एकदम स्ट्रेट होता है भाई हमारे घर के पास में, और जो पूरा रास्ता है भाई ये पानी का ही होने वाला है। तो भाई फटाफट से पहले हम लोग इसको कवर करते हैं और मैं तुम्हें दो मिनट के अंदर मैं उस जगह पर मिलता हूँ। तो गाइस देखो ये जो है भाई जस्ट तुम्हारे सामने ये हमारा मैनग्रोव फॉरेस्ट या आइलैंड जो तुम्हें कहना है कह सकते हो। और भाई ये मेरे को शुरुआत के एपिसोड में मिल गया था, इसका भाई बहुत ज़्यादा एडवांटेज मेरे को अभी तक मिल रहा है। और भाई देखो सबसे पहले एक बात बता दूं कि यहाँ यार मैं ना एक ही शवल लेके आया हूँ, तो भाई मैं एक शवल से जितने भी मड ब्लॉक तोड़ पाऊंगा मैं उन सबको ही लेने वाला हूँ। और भाई यहाँ देखो दो दो फ्रॉग एकदम साथ में चल रहे थे अभी तो, पर अभी एकदम से सेट हो चुके हैं। और भाई देखो मैं इनको लेके नहीं जाने वाले क्योंकि लास्ट टाइम मैं फर्स्ट एपिसोड में लेके गया था और वो बेचारा मर गया। तो यहाँ पहले हम लोग भाई वुड वगैरह थोड़े बहुत चॉप करते हैं और यहाँ पे मैं बनाने वाला हूँ एक भाई हमारी बोट विद चेस्ट, ताकि उसके अंदर मैं अपने मड ब्लॉक रख सकूँ। और इसके बाद हम लोग जो है मड को तोड़ना स्टार्ट करेंगे। तो गाइस देखो अब फटाफट से इसे तोड़ना स्टार्ट करते हैं। और भाई देखो अब मैं इसे जब तक तोड़ने वाला हूँ जब तक मेरी शवल ख़त्म नहीं हो जाती। पर अगर मैं यहाँ पे और डायमंड्स लेके आता ना तो भाई यहाँ मेरे मतलब मैं और भी ज़्यादा मड ब्लॉक कलेक्ट कर सकता था। पर यार एक ही शवल है, बस यही डिसएडवांटेज है। पर कोई नहीं, जितनी भी मड ब्लॉक होंगे भाई ये ज़्यादा ही होंगे जितने हमें चाहिए उससे। तो भाई फटाफट से सारे के सारे ले लेते हैं और इस शवल को पूरा ख़त्म कर देते हैं।
A few inches later.
तो गाइस मैं जितना मड तोड़ सकता था भाई वो सारा मैंने यहाँ पे तोड़ दिया। फटाफट से घर की तरफ वापस चलते हैं। पर यार मैं इतना भी नहीं तोड़ पाया कि मेरे को यहाँ पे चेस्ट की ज़रूरत पड़ जाए। तो भाई जितना भी मड था वो सारा अभी मेरी इन्वेंट्री में ही है और जो मेरे पीछे चेस्ट है ना बोट के अंदर वो पूरी खाली पड़ी है। मतलब कि मेरा ये जो बोट विद चेस्ट है ये बनाना पूरा बेकार रहा। पर कोई बात नहीं यार, नई नई चीज़ें बना के एक बार ट्राई करनी चाहिए, क्योंकि जब से Minecraft का वन पॉइंट नाइनटीन अपडेट आया है भाई मैंने इसे एक भी बार बना के नहीं देखा था, पर इसी बहाने मैंने इसे एक बार बना के भी देख लिया। तो चलो फटाफट से घर चलते हैं और बातचीत थोड़ी बहुत कम करते हैं। और भाई इसके बाद ना भाई डायरेक्ट हम लोग काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो गाइस सब सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ ना पहले कुछ हम लोग पैक्ड मड बनाते हैं और उनसे हम लोग बनाएंगे कुछ पैक्ड मड ब्रिक्स। तो भाई यहाँ पे उसके लिए बस मुझे सिंपली वीट चाहिए। तो यहाँ भाई मेरे पास हेबल खूब सारी थी तो मैंने उससे यहाँ पर वीट बना लिया है। अब देखो पैक्ड मड ये बन रही है और भाई इससे हम लोग जो है बना पाएंगे पैक्ड मड ब्रिक्स। और भाई ये भी ना बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती हैं क्योंकि यार मैंने इन्हें एक बार बना के देखा और ये थोड़ा बहुत सही लुक दे देती हैं। तो भाई एक हम लोग बनाएंगे पूरा जो होगा पैक्ड मड ब्रिक की मदद से, और एक जो हमारा फार्म बनेगा वो बनेगा सिंपल ब्रिक्स की मदद से, क्योंकि जब दोनों टाइप की ब्रिक्स का फार्म होगा तो वो ज़्यादा अच्छा देखने में लगेगा।
ऐसा मुझे लगता है।
अबे साले,
बहुत देर तक सामान कलेक्ट करने के बाद तो गाइस सारा सामान कलेक्ट हो चुका है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
अबे साले।
सबसे पहले यहाँ मैं जो है सेवन ब्लॉक तक इस तरीके से एक्सटेंड करने वाला हूँ। अब भाई सेवन ब्लॉक होते ही यहाँ मुझे जो है कुछ इस टाइप से एट ब्लॉक एक्सटेंड करना पड़ेगा और ये जो है पूरा एक सेवन बाई एट का क्वाड्रिलेटरल स्क्वायर बाई या रेक्टेंगल कुछ भी तुम लोग कह सकते हो, ये कुछ इस टाइप से बन जाएगा। और बस हमें सिंपली कुछ नहीं करना, इसके जैसे यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स ऐड करते जाना है। तो गाइस देखो अब यहाँ पे हमें सिंपली ना डिस्पेंसर्स को लगाना पड़ेगा, क्योंकि अब यहाँ पे सारी लेयर्स बन चुकी हैं और मैंने ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया है, सिर्फ तीन लेयर का बनाया है। और भाई अब सिंपली जो है हमें डिस्पेंसर ऐड करने हैं, पर उसके लिए ना यहाँ मेरे को एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि जो डिस्पेंसर है इसका फेस फ्रंट साइड पे हो, जैसे कि यहाँ मैंने कर रखा और इसका उल्टा हो चुका है। या मेरे संग हमेशा ऐसा होता ही है फार्म बनाते टाइम,
क्योंकि।
I am noob.
जो कि नहीं होना चाहिए पर हो जाता है। और भाई यहाँ देखो अभी एकदम परफेक्ट तरीके से लग चुका है। अब यहाँ पर मुझे सिंपली इसमें वाटर बकेट डाल देनी है और एक इसके अंदर भी डाल देता हूँ भाई साथ साथ में। तो भाई अब देखो यहाँ पर मुझे सिंपली वायरिंग करनी है और जो अपने सीड्स हैं उनको लगाना है। तो फटाफट जितनी वायरिंग का काम है ये सारा भी यहाँ पे हम लोग कंप्लीट करते हैं। अब यहाँ मुझे जगह जगह पे कंपोस्टर लगाने पड़ेंगे ताकि जो मेरा करंट है वो पूरे के पूरे मतलब रेड स्टोन से पास हो, अदरवाइज तो यहाँ पे पास नहीं हो पाएगा भाई सही से। तो यहाँ मैं इसे थोड़ा बहुत आगे करके लगाता हूँ कुछ यहाँ पे, और भाई ये लग चुका है। और भाई अब बस मुझे सिंपली यहाँ पे रेड स्टोन की वायरिंग को एक्सटेंड करते जाना है और ये जो अपना काम है बहुत ज़्यादा आसानी से हो जाएगा। और भाई यहाँ पता है मैं क्या सोच रहा हूँ कि जो हमारा मतलब स्विच होगा मैं उसे बटन की जगह लीवर बनाऊँ, क्योंकि यार लीवर से मैंने बहुत ही ज़्यादा कम फार्म बनते हुए देखे हैं और मैं लीवर से इसे बनाना चाहता भी हूँ। तो भाई लीवर से बनाएंगे अब तो इसे। और भाई फटाफट से यहाँ जो लीवर है इसे ले लेते हैं और इसे पूरा बनाते हैं। तो गाइस देखो पूरे भाई कंपोस्टर से करंट तो आ रहा है, पर यार जो हमारा डिस्पेंसर है उसी के अंदर में करंट नहीं आ पा रहा है। तो भाई यहाँ मैंने कुछ इस टाइप से कर दिया है और देखो वाटर बकेट अपना वाटर छोड़ दिया, मतलब यहाँ पे करंट आ चुका है। अब यहाँ सेम टू सेम तरीके से करना पड़ेगा। और देखो दोनों वाटर बकेट ने अपना पानी छोड़ दिया है। तो भाई यहाँ जो हमारी वायरिंग एकदम परफेक्ट हो चुकी है, ये एक्स्ट्रा वायर को मैं हटा देता हूँ। और देखो अब हमारा फार्म बिल्कुल सही तरीके से बनने लग चुका है। अब मुझे सिंपली कुछ नहीं करना, बीच बीच में यहाँ पे जो है मुझे वाटर डालना पड़ेगा। और भाई इसके बाद यहाँ पे मेरे को बस सीड्स लगाने हैं। और देखो मैं इस तरीके से इसे बंद भी कर सकता हूँ। और भाई पानी बंद क्यों नहीं हो रहा, हो रहा नहीं हो रहा समझ में नहीं आ रहा। देखो हो गया हो गया और मैंने वापस चालू कर दिया भाई, स्कैम हो गया। वापस से बंद करता हूँ भाई, अभी बंद हो चुका है। और देखो अब मुझे सिंपली यहाँ पे सीड लगाने हैं, तो भाई सीड फटाफट से लेके आता हूँ, मेरी चेस्ट में पड़े हैं। और भाई इसके बाद हम लोग सेम टू सेम तरीके से दूसरा फार्म भी बनाएंगे। तो गाइस देखो मैंने भाई ये वाले फार्म में सीड लगा दिया। फटाफट से ना भाई दूसरा फार्म भी हम लोग बनाते हैं जो कि हमारे सिंपल ब्रिक से बनने वाला है। और भाई इसको भी फटाफट से मैं कंप्लीट करता हूँ। और भाई ये मैं तुम्हें नहीं दिखाने वाला क्योंकि मैं तुम्हें ऑलरेडी एक दिखा चुका हूँ। तो पहले इसे कंप्लीट करते हैं और फिर फाइनल ना इन दोनों को साथ में डेकोरेट करेंगे।
Two thousand Later.
तो गाइस देखो फाइनली दोनों फार्म बन चुके हैं। बस मैं इसे डेकोरेट करने वाला हूँ लीव्स की मदद से। अब तुम में से कई सारे लोग कह सकते हैं भाई तू हर बार लीव्स की मदद से क्यों डेकोरेट करता है।
It's her choice.
अब भाई it's my choice, yes it's my choice. जो पहले मीम लग चुका है ये गलत है भाई, it's my choice, ठीक है। और तुम लोग मजाक मत उड़ाना। बाकी यार ये यार अच्छा लगने लगा है। और देखो सेम टू सेम तरीके से हम लोग जो है इस दूसरे वाले फार्म में भी लगाएंगे और जो ओवरऑल लुक आने वाला है मेरे को लग रहा है बहुत ज़्यादा ओपी होगा। तो भाई फटाफट से ना इससे पूरी लीफ को कंप्लीट करते हैं और दूसरे में भी इसे लगाता हूँ और तुम्हें फाइनल लुक्स दिखाता हूँ। तो गाइस देखो पूरा फार्म बन चुका है। अब यहाँ मैं कुछ लैंटर्न्स वगैरह लगाता हूँ और भाई जो लुक है वो तुम्हें थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा होगा भाई, बहुत ज़्यादा मेरे को तो ओपी लग रहा है। अब देखो मैंने ना एक फार्म के अंदर में उगाया है वीट और बाकी दो के अंदर में मैंने उगाया है कैरेट और जो हमारा होता है ना क्या कहते हैं बीट रूट, ये दो चीज़ें। और भाई ये बस मेरे को इतने ही फूड की ज़रूरत है, इससे ज़्यादा मेरे को चाहिए भी नहीं। अब तुम में से कई सारे लोग ये भी कह सकते हैं कि भाई कलेक्टिंग सिस्टम क्यों नहीं बनाया, तो भाई उसके लिए पहले क्रॉप्स को ग्रो तो होने दो। भाई वो मैं ऑफलाइन बैठ के भी बना सकता हूँ, वो इतना बड़ा टास्क नहीं है। बाकी ये जो फार्म जैसा मैं सोच रहा था सेम टू सेम वैसे ही बन चुका है और ये भाई हमारे जो पूरा मतलब वर्ल्ड है इसकी थीम के साथ भी मैच कर रहा है। और भाई तुम लोगों के क्या ख्याल है इस बारे में एक बार ज़रा कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और गाइस बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो फटाफट से जाके लाइक करो, जाके चैनल को सब्सक्राइब करो, इंस्टा पे फॉलो नहीं करा तो जाके कर लो, लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और साथ साथ में यहाँ तुम्हें पूरी स्क्रीन पे दिखाई दे रही होगी प्ले लिस्ट, हाँ भाई जो हमारे पूरे मतलब इस वाली survival series की प्ले लिस्ट है, तो इसमें जाके टैप करो, सारे एपिसोड्स देखो, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर मज़ा ना आए तो डिसलाइक कर देना, मज़ा आए तो लाइक कर देना। चलो बाय।